Namaskaar doston, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन के File Manager में कैसे पासवर्ड लगा सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं पासवर्ड नहीं लगा है, जैसे ही हम क्लिक करते हैं तुरंत ये ओपन हो जाता है। ओके, लेकिन जब इस पर पासवर्ड लगा होगा तो वो पहले पासवर्ड मांगेगा, then open होगा। तो पासवर्ड लगाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की जाना है सेटिंग में। ओके, अब सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की ओर थोड़ा सा करना है स्क्रॉल, और जैसे ही नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप्स का। ओके, इस पर आपको क्लिक करना है। ऐप्स वाला जैसे ही ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे एक नया इंटरफेस आएगा, इसमें आपको एक दिखेगा ऑप्शन ऐप लॉक का। ओके, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही ऐप लॉक पर आप क्लिक करेंगे आपसे पासवर्ड मांगेगा, तो जो भी आपने सेट किया हो ऐप लॉक का पासवर्ड वो आप एंटर करिए। अदरवाइज़ अगर आप पहली बार यूज़ कर रहे होंगे तो यहाँ पे पासवर्ड सेटअप करने को मांगेगा, जो आप सेटअप कर सकते हैं ईजिली। अब इसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा, जिसमें आपको यहाँ पर ढूंढना है कि फ़ाइल मैनेजर आखिर है कहाँ पे। तो हम जल्दी से ढूंढ लेते हैं फ़ाइल मैनेजर कहाँ पे है। आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं ऊपर। ओके, तो file Manager हम ढूंढ लेते हैं, उसके बाद बताते हैं क्या करना है। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर है मेरा फ़ाइल मैनेजर। ओके, अब File Manager के ही आगे आपको ये दिखेगा ऑप्शन जो ऑफ है, अब इसको आपको इनेबल कर देना है। बस जैसे ही इसको इनेबल करेंगे अब आपकी File Manager पर लग गया पासवर्ड। अब आप जब भी अपना फ़ाइल मैनेजर ऐप खोलेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगेगा। तो वेरीफाई के लिए आपको दिखा देते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं देखिए पासवर्ड हमसे मांग रहा है, आपको ब्लैक स्क्रीन दिख रही होगी। तो I hope कि इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प हुई होगी और आप जान गए होंगे कि File Manager पर पासवर्ड कैसे लगाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।